असलम ने कुम फ्रेंट्स मैं हूँ अंबर बलिक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अंबर पंजाबी व्लॉग हीएप तो मैं जैसा कि आपके लिए बारी इजी टिप्स लेए आपको करें घण benzina मुल । yanan मुलिक मिखिए लेके हो लिया मेरी आपके लिए लैप याई फारेग्ने करने खरें हैं । और थे सब्सक्राइब कर vidare करूं और बहन की होसला अफजाई के लिए लाइक जरूर बढ़ दिया करें तो मैं आज आपके लिए जो टिप्स लेके आई हूं वो हैं बालों के रिडेटे तो हमारे जो बाल हैं आज कल शादियों का सीजन है तो हम क्या करते हैं सालोन में जाके हम अपने बालों को स्ट्रेट करवाते हैं हम अपने बालों को करवाते हैं ब्लू ड्राइ करवाते हैं और सप्रे लगवाते हैं बालों में तो इस तरह के बहौल में या हम हेर कलर लगाते हैं अपलाई करते हैं कि 收 attach Amb host, में पुने पूंतों, हमारे भाल शोच इसां का कि में काम होना जाते हैं, उत्ते हुआरे भाल रूटों में के स्चार्ट शूचाट हो में जड़े हैं आड़ा में जाईए तो उसके लिए मैं आपके लिए आज करने नगी हूँ आपको बताने लगी हूँ क्यूने जो ब्रैंड है पाकिस्तानी को यो नहीं है लेकिन ब्रैंड बहुत अच्छ है इसके साथ काम अगर आप करते हैं तो इसका 100% र्रोसल आता है क्यूने का तो मैं आज आपके क्यूने के कैपसुल यह मैंने बजार से बाय कि यह देखिए क्यूने के कैपसुल है और यह बालों को शाइन ग्लो देता है जैसे कि बालों में रफने सी आजाती यह देखिए यह क्यूने के कैपसुल है तो कुछ यह इनकी शक्र इस तरह से होती है एक यह सेपरेट था उनों पज़ार के हिसाब से आपको यह एक कैपसूल तकरीबं दोजसों मिल जाएगा एक कैपसूल लेकिन इसके फाइदे बहुत हैं यह एक तरह का सीरम है यह एर सीरम है अगर आप इसको बालों में लगाते हो यह सीरम का काम करता है तो फिलार हमें एक की जरोथ है हम एक अप्लाइ करेंगे तो मैंने कहा कि आपको मैं डेमो करके दिखा देती हूं आज तो हमने क्या करना है सबसे पहले हमने लेनी है एक सीजर सोरी वीडियो से अठना पड़ता है समान ख्याने के लिए कि यह मैंने हमने क्या करने कैव सुन को कट कर लिना है सीजर से लें इसके अंदर से ओईली सा सीरम निकल रहा है मैं आपको चेटर राती है उसका तरीका भी बताती हूं तो आप पहले इसकी यह तीकनेस चेट करें यह हेर सीरम है और बालों में सिल्क शाइन पैदा करता है और बालों को बारा से जवान करता है जो कि हमारे बार रफ होके जड़ रहते हैं और दो मुएं हो जाते हैं यह उनको उनकी शिकारतों को यह दूर करता है तो यह देखिए इसकी तीकनेस देखिए माशाला से इतना थिक है जबरदास्त एक अमेजिंग चीज के सेर। इसे आप बोल सकते हो आप इसे कैपसूल भी प्रणा न कुछ लगा सकते हो इसको आप ऑईल में मिक्स करके भी बालों में लगा सकते हो इसके लगाने की कई तरीके हैं लेकिन आपको लगाना एक तफ़ा ज़रूर चाहिए अगर आग मेरा मेश्वा ले तो एक तफ़ा आप क्योंने का सीरम अपने बालों में लाजमी लगाएं जितनी भी पहने हैं जो ब्लू ड्राइ करवाती हैं जो स्टेटनर करती हैं बालों को आयरिंग करवाती हैं तो मेरा आपको एडवाइज यही होगी कि आप लोग एक दफा लाजमन आप यह अप्लाइब करें इंशाला आपको बितर से बितर फाइद आएगी अब आपको मैं इसका अप्लाइब करने का बताती हूं तरिक्का तो हमने हाथ पे इसको ले लिया यह देखिए आप देखरे अच्छी परा मैंने इसको निकाल दी है अब हम जैसे ओल कर लगाते हूं बालों में करने हैं ओल की तरह ही थाम इसको हाथों पे अप्लाइब कर देंगी यह देखिए खुश्बू भी अच्छी है इसकी यह देखिए मेरी बालों पे आपको शायद सॉरी हाथों पे आपको अपने बालों की आपने लंग में लगाना है ठीक है यह देखिए अच्छी तरह से आपने इसको अपने बालों की लंग में लगाना है रूट्स में नहीं लगाना रूट्स में लगाना रूट्स में लगाना रूट्स में लगाना रूट्स में लगाने का फाइदा नहीं तो आप कोशिशे करें, आप अपनी से बालों की लैंख में लगाए, और जो आपके बाल है ना इन में जस वकत आपने सीरम बालों में लगाना है आपके बाल तकरीबन 10% गिले होने चाहिए, उन में थोड़ी सी नमी होने चाहिए, थीके, तो तब आपने इपलाई किये, करन तो इसलिए अब मैं आपको अपलाई करके तिखा रही हूँ तो यह देखें और माशाला अब जैसे जैसे मेरा हाथ पालो पे ठिर रहा है येकीन बालो यह देखें बिल्कुल बालो में से जो वो होती है अपना क्या पोड़ते हो से अटकले होती है वो टोटल नहीं रहे रफ यह देखें यह देखें हाथ टोटल मेरे क्लियर हो है साप हो है इन में से सीरफ मेरा सारा बालो पे अपलाए हो गये तो अब यकीन माने मेरे बाल मैं आप लगा रही हूं तो मुझे मेरे बाल सॉफ्ट और नरम और बड़े प्यारी लग रहे है क्योंकि मेरे बाल बहुत रफ लग रहे थे मुझे क्लर लगाती हूं मैं कलर अपलाई करती हूं तो मुझे यह तकरीबन एक मन्थ में एक दफार लगाना पड़ता है एक कैपसुल ठीक है अगर आप कोई भी इस तरह का काम करते हैं कलर लगाते हैं या आप लूड राएक क क्योंने का है ठीक है कोई और ने लेना तो क्योंने is very best यह देखें तो मेरे चितने भी पालर पर कस्टमर आते हैं यह इस तरह की problem होती है तो मैं उनको क्योंने ही लगाती हूं सी रफ ठीक है मतलब शावर से थोड़ा सा बालों को डिला कर लेती हूं तो उसके बार मैं यह तो यह बहुत ही जबर्दस चीज है तो मेरा आप से मशुरा यह है एडवाइस यह है कि आपको क्योने के साथ ही जाना चाहिए तो आप ऐसा करें आप क्योंने के साथ एक खरीड ले एक पी मिल जाता है जरूरी नहीं फिर मेरा के पर्फेशनल काम है ना तो मैं डबी ले ल लगे तो आप और भी खरीज सकते हैं लेकिन मुझे यकीन है कि आपको इसका काम जरूर पसंद आएगा इन्शाला तो आप जरूरी काम करें मैंने खुद इस पे काम बहुत सालों का मिना तगरबा है मुझे 16 साल होगे इस पे काम करते हुए इस क्योने प्रैंट पे और प् अब देखें मेरे बालों में रफनर्सी खत्म होगी है अब बड़ा प्यारा सौफ्ट सा लुकार रहे हैं तो मजीद मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर किया करें ताके मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लेके आ सकूं थैंक्यू, आला हाफिस